हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो मैं बना रही हूँ नाश्ता में आज डोसा। सुबह का टाइम है, सुबह का नाश्ता बन रहा है मेरे घर में, खाना बन चुका है। आप सोचेंगे कि खाना बनने के बाद नाश्ता कौन करेगा, तो खाना बना है हस्बैंड के लिए, बाकी हम लोग करेंगे नाश्ता। नाश्ते में बन रहा है सूजी का डोसा और चटनी। हस्बैंड नहीं खाते हैं, वो खाना खाते हैं, तो उनके लिए चावल, दाल, आलू गोभी की सब्जी बना चुकी हूँ। अभी रोटी देखती हूँ बनाऊँगी कि नहीं बनाऊँगी, अभी कुछ डिसाइड नहीं हुआ है। तो आज बना रही हूँ मैं सूजी का डोसा। बेटे का खाने का मन था तो मैंने सोचा चलो बहुत दिन हो भी गए हैं तो बना भी देती हूँ, जब इतना बोल ही रहा है तो। तो रेसिपी भी आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ फटाफट से, मैं कैसे बनाती हूँ सूजी का डोसा। तो सबसे पहले तो मैंने लिया सूजी एक कटोरी और आधी कटोरी दही, फिर आधी कटोरी पानी डाल के और बेकिंग सोडा सूजी के हिसाब से थोड़ा सा एक छोटे चम्मच भर का मैंने डाल के इसको एकदम गाढ़ा सा घोल बना के रख दिया था एक डेढ़ घंटे के लिए। फिर उसके बाद मिक्सर जार में डाल के एकदम बारीक सा पेस्ट बना लिया। खूब इसको चला दी हूँ पाँच छः मिनट तक, बीच में रोक रोक के खूब एकदम स्मूथ सा पेस्ट बना दिया। फिर उसके बाद अभी देखिए मैं बना रही हूँ डोसा, कितना क्रिस्पी और कितना अच्छा बन रहा है। इस तरीके से आप भी बना सकते हो फ्रेंड, बहुत ही आराम से बन जाता है और बिल्कुल भी चिपकता नहीं है। देखिए मैं आप लोगों के सामने ही बना रही हूँ, पानी से सिर्फ पानी तवे तवे पे डाल रही हूँ और पोंछ के सिर्फ बना दे रही हूँ। इसमें ना कोई तेल डाल रही हूँ, कुछ भी नहीं डाल रही हूँ। हाँ, पहली बार मैंने रिफाइंड ऑयल थोड़ा सा डाला, फिर उसके बाद कुछ भी नहीं डाली, थोड़ा चिकनाहट के लिए कि थोड़ा चिकनापन हो जाएगा। फिर मैंने दिन भर कोई ब्लॉगिंग नहीं किया। ये शाम का टाइम है, शाम का टाइम है बोलूँ तो साढ़े पाँच छः बजे के लगभग का टाइम हो रहा है। और बेटी एक साइड में अपना पढ़ाई कर रही है और बेटा है तो अपना खेल रहा है, उसको बहुत खांसी हो रही है, तो इसलिए मैंने ना उसको खूब सारे कपड़े पहना दिए हैं कि ना ठंडी लगेगी ना तो तुम्हें खांसी होगा। ठंडे से भी बच्चे होते हैं ना कि खांसी करने लगते हैं, तो अभी ठंडा थोड़ा सा मौसम चेंज हो रहा है ना तो वो भी नुकसान कर रहा है। और जिद करके ना रो के मेरे से ऑरेंज मांगा, कह रहा मुझे ऑरेंज खाना है, आप दोपहर में नहीं दी तो अभी दो। रोने लग गया, तो मैं उसको छील के दी हूँ, देखिए खाया भी नहीं, एक दो पीस खाया फिर उसके बाद छोड़ रखा है और बोल रहा है कि मम्मा आप खा जाओ। तो वही मैं उसको ऑरेंज खा रही हूँ और बेटी को पूछी तो वो भी नहीं खा रही है। और इधर मैं काट रही हूँ प्याज, टमाटर, सारी सब्जी की तैयारी कर रही हूँ क्योंकि आज बनेगा घर में पनीर की सब्जी। हस्बैंड फ़ोन करके बोले कि मैं पनीर लेके आऊँगा, बाकी तुम तैयारी करके रखना। हम कहे ठीक है। फिर क्योंकि पनीर की सब्जी ना वही बनाते हैं, मैं सब कुछ रेडी कर देती हूँ पर वो बनाते वही हैं क्योंकि उनको खुद अपने हाथ से ही बनाना अच्छा लगता है। और मेरे हाथ का वो मटर पनीर नहीं खाना पसंद करते हैं।
उनको नहीं अच्छा लगता है, बोलते हैं, मैं ज़्यादा टेस्टी बनाता हूँ, तुमसे भी ज़्यादा टेस्टी मैं बना लेता हूँ। तो वही पनीर की सब्ज़ी सिर्फ़ वो बनाते हैं, बाकी खाना तो मैं ही बनाती हूँ, जैसा कि आप लोग देखते भी हैं मेरे डेली के ब्लॉग में। तो पनीर वाली सब्ज़ी ना वो बनाते हैं, कढ़ाई पनीर मैं बनाती हूँ, चिली पनीर हो या फिर मटर पनीर हो, बाकी पनीर भुर्जी हो तो ये सब मैं बनाती हूँ। सिर्फ़ मटर पनीर और चिली पनीर, दो चीज़ वो बनाते हैं, बाकी मैं पनीर वाली भी सब्ज़ी मैं ही बनाती हूँ। सारी सब्ज़ी खाते हैं पर मटर पनीर नहीं खाते, बोलते नहीं तुम अच्छा नहीं बनाती हो। और इधर बच्चे लोगों से मैं बातें भी कर रही हूँ और सब्ज़ी काट रही हूँ, कर रही हूँ वही सब्ज़ी की तैयारी, आएँगे तो अपना बनाएँगे। फिर और बेटी और बेटा कुछ आपस में उलझे हुए हैं तो इन्हीं लोग को मैं समझा रही हूँ, क्योंकि छोटी छोटी बात में ये लोग लड़ जाते हैं बीच बीच में सुलझाना पड़ता है। तो फ्रेंड, अगर आप लोगों को मेरा ब्लॉग पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो फिर अभी सब्ज़ी की तैयारी करने के बाद ना प्याज व्याज सब कुछ काट ली हूँ, काट के रेडी कर दी हूँ। काट ली तो फिर आ गई हूँ बर्तन सब स्टैंड पे लगाने के लिए, क्योंकि मैं बर्तन दोपहर में धोई हूँ, शाम हो गया है, सूख भी गया है तो सूख जाता है, जब पानी झड़ जाता है ना तो पूरा स्टैंड पे मैं लगा देती हूँ। और सही रहता है क्योंकि टोकरी खाली हो जाता है तो जैसे जैसे बर्तन धोती हूँ सूखता रहता है वैसे मैं हटा देती हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा भर जाता है ना तो रखने की जगह ही नहीं रहती है, फिर उसी में से गिरने लगता है बाहर, ज़्यादा बर्तन हो जाता है तो। इसलिए मैं हमेशा जैसे सूखता है वैसे ही तुरंत हटा देती हूँ। और इधर बेटी सामने खड़ी होकर बातें कर रही है, अपने स्कूल की कुछ कुछ बातें बताती रहती है तो वही मैं सुन रही हूँ। अपने क्लास के बच्चों के बारे में, अपने सर लोगों के बारे में, मैडम के बारे में कुछ कुछ बताती रहेगी कि आज ऐसा हुआ, आज वैसा हुआ, तो वही उसकी कहानी सुन रही हूँ मैं। फिर अभी हस्बैंड आ चुके हैं ऑफिस से, देखिए हाथ पैर धो के अपने हाथ शर्ट में ही हाथ पोंछ के आ रहे हैं, कितना गीला गीला दिख रहा है। और ये बेटा ना आ, देख रहा है कि पापा क्या लेके आए हैं, तो वही नारियल पानी बोल रहा है कि मुझे अभी पीना है, तो मैंने बोला नहीं शाम के टाइम नहीं पीना है, सुबह मैं दोपहर में दूँगी। तो वही बैठा हुआ है कि मम्मा प्लीज़ दे दो मम्मा, मैं डांटी हूँ तो भागेगा अभी, देखिएगा। <clears throat> मैं गुस्सा करती हूँ ना तो हट जाता है यहाँ से। और ये सब्जी कुछ लाए हैं, हर दूसरे तीसरे दिन तो सब्जी लगा ही रहता है, ले आते हैं कुछ न कुछ सब्जी, जैसे जैसे कम होता है ले आते हैं। और ये मंगवाई हूँ मैं मंगरेल, मंगरेल नहीं है कलौंजी है, कलौंजी मंगवाई हूँ। कलौंजी इसलिए मंगवाई हूँ ना कि मुझे बनाना है मिर्च का अचार, हरा मिर्च का, क्योंकि मुझे बड़ा टेस्टी लगता है। एक बार और बनाई थी, फिर उसके बाद अभी बनाऊँगी तो अभी मंगवा ली हूँ, दो तीन दिन में बनाऊँगी, देखती हूँ कब बनाती हूँ। और ये लाए हैं मूंगफली, तो वही मूंगफली गरम गरम है ना, तो मैं सोच रही हूँ कि बच्चे लोगों को प्लेट में डाल के दे दूँ, अपना पढ़ाई भी कर रहे हैं और खाएंगे भी साथ में, और मैं भी खाऊंगी। ज़्यादा तो मैं ही खाती हूँ, ये लोग बस नाम का खाते हैं, मेरे लिए ही आता है मूंगफली। घर में सबसे ज़्यादा मूंगफली मैं ही खाती हूँ।
एक साथ एक प्लेट लेके बैठती हूँ, पूरा ख़त्म कर लेती हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है खाना मूंगफली, मेरा ऑल टाइम फेवरेट है। और ये देखिए नारियल जो लाए हैं ना, तो मैं हस्बैंड से पूछ रही हूँ कि कहाँ रखूँ, तो बोले कि किसी भी कमरे में रख दो, क्योंकि किचन बहुत छोटा सा है ना, तो इसमें जगह भी नहीं रहता है कि आलतू फालतू सामान इसमें रखे, तो सब कमरे में रखना पड़ता है, इधर उधर कहीं भी टिका देती हूँ जहाँ जगह देखती हूँ। और इधर बना रही हैं ये सब्जी, ऑफिस से आ चुके हैं। देखिए सारा कुछ रेडी करके देती हूँ तब बनाते हैं, अपने से कुछ भी रेडी रेडी नहीं करेंगे, बस आ, सब कुछ काट पीट के दूँगी तब बनाएंगे। ऐसे ही बनाते हैं हर बार। और मैं उनसे बातें भी कर रही हूँ, क्योंकि मेरे पड़ोस में एक लोग रहते हैं ना, तो वो दूसरे क्वार्टर में जा रहे हैं और उनका चेंज हो गया है, तो उन्हीं के बारे में बता रही हूँ हस्बैंड को कि ये मेरे सामने वाले चले जाएंगे। तो हस्बैंड बोले कि अच्छा अलाट हो चुका है क्या उनका रूम, ऐसे पूछे हम कि हाँ हो चुका है, वो जा रहे हैं दूसरे टाइप फोर में जा रहे हैं। तो उनके हस्बैंड मतलब उन लोग की तैयारी हो रही है, वही सामान वामान पैक कर रहे हैं, तो उसी के बारे में बात कर रहे हैं कि सामने रहते हैं चले जाएंगे लोग। कॉलोनी में ही आ, होता है ना कि अलग अलग टाइप के क्वार्टर होते हैं, तो दूसरे वाले में जा रहे हैं। उस टाइप फोर में एक कमरा वही बढ़ जाएगा, टाइप थ्री में कम रहता है, उसमें एक कमरे बढ़ जाते हैं। तो वही अपना प्रमोशन हुआ होगा या जो कुछ भी जा रहे हैं उसमें। और एक साइड में दूध रख दिया हस्बैंड, मैंने बोला कि रख दीजिए, पैकेट काट के मैंने निकाला दूध, फिर बोली हूँ तो रख दिए हैं। और इधर मैं पनीर काट के उनको दे दूँगी। फिर थोड़ा सा बर्तन है, अभी ये सब्ज़ी बनाएंगे तब तक मैं बर्तन धो लूँगी, क्योंकि इनका टिफ़िन वगैरह है, चाय वाय पी हूँ वो है, बहुत सारे बर्तन पड़े हुए हैं, तो उसको धो लूँगी। फिर उसके बाद आटा गूँथूँगी, तब तक इनका सब्ज़ी भी हो जाएगा। देखिए ऐसे ही अपना सब्ज़ी बनाते हैं और कुछ कुछ बातें करते रहते हैं किचन में। मैं भी अपना काम भी करती रहती हूँ और इनसे बातें भी करती रहती हूँ, कुछ अपना ऑफिस का इधर उधर की बातें कुछ ना कुछ रहता ही है बात करने के लिए। कोई रिलेटिव हो गए, ऑफिस का हो गया, कॉलोनी की कुछ बातें हो गई, बच्चे लोगों के बारे में बात करने के लिए कोई भी टॉपिक मिल जाए बस उसी में अपना बात करते रहते हैं, वो अपना खाना बनाते हैं। और इधर बेटी देखिए पढ़ाई कर रही है और आ गई हूँ मैं मूंगफली खाने के लिए, क्योंकि इन लोग को दी ना कोई भी नहीं खाया, जैसे रखी हूँ वैसे ही पड़ा हुआ है। इन लोग का क्या है ना, दोनों बच्चों को छील के उसका छिलका उतार के फिर देना पड़ता है, तब ये लोग खाएंगे। अपने से ना छीलना है ना खाना है। देखिए मैं दे रही हूँ ना, ऐसे ही मैं डेली करती हूँ, जब मैं छील के दूँगी तब खाएंगे। इन लोग का छोड़िए, मेरे हस्बैंड भी ऐसे ही बोलेंगे छील को छील के दो फिर मैं खाऊंगा। तो मैं इन लोग को देने में ही रह जाती हूँ, फिर अपने खा ही नहीं पाती हूँ। तो मैं क्या करती हूँ कि मैं दोपहर में ही खा लेती हूँ, जब ये लोग आते हैं ना शाम को तो थोड़ा बहुत मुझे खाने को मिलता है, <laughs> तो मैं ऐसे ही डेली खा जाती हूँ, अपना खा लेती हूँ, इन लोग को छील छील के फिर देती हूँ। फिर देखिए सब्ज़ी बना रहे हैं, मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि ऐसे ही बनाते हैं सब्ज़ी। मसाला तैयार कर रहे हैं अपना। फिर मटर पनीर, मैं बोली कि इधर देखिए तो कैसे देखे हैं, देखिए बेटा भी देख रहा था वो भी, और इसमें सीटी लग चुका है सब्ज़ी में और सब्ज़ी बन गया है, सीटी भी निकल गया है तो मैं सोची चलो धनिया भी डाल देती हूँ, फिर रोटी बनाती हूँ। मैं आटा गूँथ ली और अब बना रही हूँ रोटी। तो आज का दिन सही में बहुत अच्छा रहा है क्योंकि डोसा भी हम खाए, फिर उसके बाद अभी शाम को मटर पनीर खा रहे हैं। तो हमारे लिए तो वेजिटेरियन लोगों के लिए तो खाना देखिए फ्रेंड यही सब स्पेशल होता है, बाकी क्या स्पेशल है। चावल दाल तो रोज़ ही खाते हैं, जो कभी कभी खाने को मिलता है वही स्पेशल होता है ना। तो वही है, आज का दिन अच्छा भी रहा क्योंकि हस्बैंड बना देते हैं ना तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है, आराम सा लगता है। ये सब्ज़ी बना देते हैं तो ऐसे लगता है काम कम हो गया, नहीं तो एक उसका भी टेंशन रहता है कि सब्ज़ी बनाना है, सब्ज़ी बनाना है, तो बना देते हैं कभी कभी उनका मन करता है तो। बाकी कोई सब्ज़ी नहीं बनाते हैं, सिर्फ पनीर का ही बनाते हैं। फिर भी एक सप्ताह में एक दो बार तीन बार तो बनता ही घर में, तो वही बना देते हैं। अब मैं बना रही हूँ रोटी, सबको साथ साथ खाना दूँगी तो अपना खाना ये लोग खा लेंगे, फिर मैं खाना खाऊँगी। और इधर मैं ना बच्चे लोगों को बुला रही हूँ कि हाथ धो के आओ खाना खाने के लिए, तो बेटी को ना कुछ पूछना था तो वही आई है पूछने के लिए, पढ़ रही है तो वही अपना बुक में कुछ पूछ रही है मेरे से। और इधर देखिए रोटी बन गया है तो हस्बैंड को मैं बोली हूँ कि आके खाना खा लीजिए, ले लीजिए खाना, और बच्चे लोगों के लिए भी निकाल दीजिए। शाम के टाइम ऐसे ही होता है फ्रेंड, मैं रोटी बनाती हूँ ना तो हस्बैंड अपने लिए निकालते हैं और बच्चे लोगों को भी निकाल के खाना दे देते हैं, इतना तो कर ही देते हैं, तो इतना भी बहुत है। बच्चे लोगों को खाना निकाल देते हैं, बाकी फिर मैं रोटी घटता बढ़ता है ना तो दे देती हूँ। बस खाना निकाल देते हैं, उतने देर में मैं तीन चार रोटी बना लेती हूँ कि एक एक दो दो रोटी सबको दे दूँ। बेटा तो एक ही रोटी ही खाता है, बेटी बहुत ज़्यादा करेगी तो दो रोटी खाएगी या डेढ़ रोटी खाएगी, उसका इतना ही ज़्यादा, उसको इतना ही रोटी कम अरे ज़्यादा हो जाता है, और वो भी एक घंटा में खाती है। एक घंटे में खाएगी, सबसे पहले बैठेगी और सबसे पीछे उठती है खा के, एकदम धीरे धीरे खाएगी। सब लोग गुस्सा करते हैं डेली, तब खाती है, बिना डांटे इसका खाना नहीं ख़त्म होता है। तो फ्रेंड अब मैं ब्लॉग का यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आप लोगों को मेरा ब्लॉग पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अब मैं मिलूँगी कल एक नए वीडियो।